नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं, हम अपने टमाटर के खेत में आए हुए हैं और हमारा टमाटर का जो पौधा है वो काफ़ी अच्छा दिख रहा है, सुंदर दिख रहा है और फ्लावरिंग स्टेज पे है और फ्रूटिंग भी आ रही है कहीं कहीं तो अक्सर गर्मियों में leaf miner की समस्या हो जाती है और आप जैसा कि वीडियो में देख पा रहे हैं, हमारा जो टमाटर का प्लांट है वो पूरा खेत leaf miner मुक्त है, यानी leaf miner हमने लगने ही नहीं दिया। तो हमने क्या ऐसा उपाय किया है कि इसमें अभी तक कोई बीमारी नहीं लगी और leaf miner तो बिल्कुल ज़ीरो है, बिल्कुल लगा ही नहीं है। तो इसी बारे में बात करेंगे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू। दोस्तों, leaf miner की समस्या टमाटर के पौधे में गर्मियों में अधिक आती है और ये जो बीमारी होती है leaf miner की, ये एक तरह से कीड़ा होता है और ये रस चूसक पत्तियों को चूस चूस के और इसमें लाइन सी बनाता रहता है। तो ये पूरा जो टमाटर का पौधा होता है बिल्कुल ख़त्म कर देता है और पौधा विकास नहीं कर पाता है। तो इसके बारे में दोस्तों हम बात करेंगे और आपको बताएंगे बढ़िया insecticide organic स्प्रे आप इसका करें स्प्रे तो काफ़ी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये नीम ऑयल की बोतल है और आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, चाहे वो 1500 पीपीएम हो, दस हज़ार पीपीएम हो, पंद्रह हज़ार पीपीएम हो, तो आप उसको आपके लोकल स्टोर में मिलता है तो सही है, नहीं तो आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं, बड़ी आसानी से आपको ऑनलाइन में मिल जाएगा आपको। तो इसको मंगवा लीजिए और उसके बाद में जैसे आपने क्रॉप लगा रखी है टमाटर की, तो टमाटर की क्रॉप में क्या है कि जैसे पंद्रह बीस दिन का आपका क्रॉप हो जाती है तो आप इसका स्प्रे चालू कर दीजिए और पंद्रह दिन के गैप में स्प्रे करते जाइए। दोस्तों, आपकी फसल में अगर leaf miner की समस्या पहले से लग चुकी है तो इसका जो स्प्रे टाइमिंग है वो थोड़ा कम दिन का करना पड़ेगा, यानी आपको तीसरे चौथे दिन इसका स्प्रे कंटिन्यू रखना पड़ेगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप leaf miner की समस्या से निजात पा सकते हैं और इसका जो रिज़ल्ट है ये मुझे भी काफ़ी अच्छा मिला है और मैं खुद के एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ। तो ये बहुत अच्छी ऑर्गेनिक दवा है, आप इसका स्प्रे करेंगे तो आपको leaf miner ही नहीं, उसके अलावा भी बहुत सी कीट पतंगे जो लगती हैं तो उससे भी आपको निजात मिलेगी। दोस्तों, वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय Kisan.